Mr.Jha and Mrs. Jha के किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मूली का पराठा। वैसे तो आपने कितनी बार बनाया होगा यह पराठा, लेकिन हम कुछ अलग स्टाइल से बनाने जा रहे हैं। वैसे तो कितने जन आटे में ही मूली को घस के डाल देते हैं और बोलते हैं कि यह मूली का पराठा है। वैसे भी बनता है, लेकिन हम आटे के अंदर इसे भर के बनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने दो कटोरी आटा लिया है। थोड़ा सा अजवाइन हम क्रश करके डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक भी डालेंगे और एक से दो चम्मच हम इसमें तेल डालेंगे और यह सब हम मिक्स कर लेंगे। और जिस कटोरी से हमने आटा लिया था उसी कटोरी से हम पानी लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम इसका डो तैयार करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल को ऑल पे सेलेक्ट करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करें। अब हमारा डो तैयार होने लगा है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल हम डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिला के साइड में रख देंगे। दो वाटी हमारा आटा था तो एक कटोरी हमें पानी लगा है। इसमें एक चम्मच तक पानी बच गया है। इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम मूली का पराठा बना रहे हैं तो हमने मूली को ऊपर से छील लिया था। अब इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। यह वजन से देखेंगे तो 100 ग्राम तक है, हम ज़्यादा पूरी नहीं बना रहे हैं, इसके लिए हमने थोड़ा सा ही मूली कद्दूकस किया है। अब हमारा मूली कद्दूकस हो चुका है। मूली में तो वैसे ही बहुत सारा पानी रहता है, यह तो आपको पता होगा। हम इसका पराठा बना रहे हैं अलग से आटे में भर के, इसका पानी हमें निचोड़ लेना है। आप कपड़े में भी डाल के इसे निकाल सकते हैं, हम दोनों हाथ के सहायता से निकाल रहे हैं। देखिए इसमें का पानी सब निकाल देंगे हम।
ताकि हमारा मूली जो है वह पूरी तरह से सूख जाए। तब हम जब आटे में इसे भरेंगे तो पानी ना छोड़े वो। अब इसमें हम मसाला डालेंगे, थोड़ा सा अजवाइन, जीरा, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और यह चाट मसाला और गरम मसाला और धनिया और करी पत्ता जो रहता है उसे हमने बारीक बारीक काट लिया है और दो से तीन हरी मिर्च, यह सब हम और थोड़ा सा अदरक हमने कद्दूकस करके यह सब हम डाल के इसे हम मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें अभी नमक नहीं डालना है क्योंकि हम नमक डाल देंगे तो मूली फिर से पानी छोड़ने लगेगा और वैसे हमने चाट मसाला डाला है तो उसमें भी नमक तो हल्का सा रहता ही है और आटे में तो हमने नमक डाला ही था। तो अगर आप नमक कम खाते हैं तो आप मत डालिएगा। अब हम अपना डो ले लेंगे और आप, हम दो तरीका आपको बताएंगे, आपको जो तरीका पसंद आए आप वह इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले तो हम ऐसे रोटी को बेल लेंगे, रोटी जैसे, और इसे बेलने के बाद इसमें हमने जो मूली कद्दूकस करके रखा था उसे हम भर लेंगे और भर के हम अच्छे से चारों साइड से कवर कर देंगे और फिर हम आटा लपेट के इसे हम हल्के हाथ से बेल लेंगे। और इसे हम तवे पे हल्का सा ऑयल लगा के इसे हम सेक लेंगे। अब हमने जितना लोई पहली बार में लिया था उतना ही हमने फिर से लिया है, लेकिन इसे हम दो भाग में बांट दिए हैं और इसे हम खूब पतला बेल लेंगे, जैसे हम रोटी बेलते हैं वैसे बेल के इसे हम एक थाली में रख लेंगे। देखिए हमारा पराठा एक तरफ से सीख चुका है और दूसरी लोई जो हमने रखा था उसे भी हम बेल लेंगे खूब पतला सा। जैसे हम भर के बनाते हैं तो वो फटने का चांस रहता है। आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। अब हमारा एक पराठा तैयार हो चुका है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और यह जो मूली है इसे हम अच्छे से फैला लेंगे, एकदम पतला सा, लेकिन चारों तरफ हम फैला लेंगे। यह तरीका भी बहुत ही अच्छा है और बहुत ही इजी तरीके से यह पराठा बन जाता है। और इसे हम चारों तरफ से दबा देंगे। यह किनारा दब गया और इसे अब हम हल्के हाथ से एक बार बेलन चला देंगे ताकि वह मूली जो है वह अच्छे से बैठ जाए। देखिए यह कितना इजी तरीका है। सेम प्रोसेस से और हम पराठे बना लेंगे। और आप एक बार इस तरीके से बनाइए, आपका पराठा बहुत ही अच्छा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। दोनों ही तरीके से पराठे बन जाते हैं। आपको जो तरीका इजी लगे आप वह तरीके से बनाइएगा। अब हमने सारे पराठे तैयार कर लिए हैं। अब हमारा पराठा, मूली का पराठा सर्व करने के लिए तैयार है। इसे हम देखिए एक आपको ऐसे बीचों बीच खोल के बता रहे हैं। देखिए देखने में कितना लाजवाब लग रहा है, खाने में भी वैसे ही टेस्टी लगेगा। यह दही के साथ बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल को ऑल पे सेलेक्ट करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।